पेश है जलकियां एक सिक रिज्मेंट के शुर्दार चुगिंदर सिंखी जो उनिसो पासट में भारत की सरहदों की रक्षा में चीन के फौज से लड़तेवे वीर गती को प्राप्त हुए जिने मरणोप्रांड भारत के सर्वोच्चे सैन वीरता प्रसकार परम वीर चक्र से सम्मानित किया गया उन्होंने अकेले ही पचास से अधिक चीनी सैनिकों को मार गिराया और इंडियन आम फोर्सेज के भीतर एक युद्ध नायक बन गए नमस्कार मैं सौरफ मंडल आपका दोस्त और इस चैनल का होस्त स्वागत करता हूं आपको एक और नए एपिसोड में 9 सप्टंबर 1962 को भारत के ततकाले इन रक्षा मंतरी कृष्ण मेनन ने थाला रेंज के दक्षर से चीनी सैनिकों को हटाने का फैसला किया इस निर्णय का समर्था नहरू ने भी किया जो उस समय कॉमनवेल्ट प्राइम मिनिस्टर कॉन्फरेंस अटेंड कर रहे थे लंडन म इसके बाद साथवी इंफेंट्री ब्रिगेड जिसमें एक सिख सामिल था नामकाचू में जाने का आदेज दिया गिया जिसे सैनी रूप से अस्वस्त और चीनियों के लिए एक लाबबद मैदान माना जाता था इस कदम की भारती मीडिया ने कड़ी अलोचना की जिसमें भारत के सैनी आक्रमक्षमनता का तक देते वे इसे संसेशनल हेडलाइन के साथ परचारित किया इस घटनाक्रम के अवगत जीनियों ने नामकाचू में बिना तैयारी वाले भारती चौकी पर हमला कर दिया खाला कि भारती सैनी को ने हमले का विरोध किया लेकिन और संचार लाइन के कारण उन्हें भारी नुकसान हुआ हमले के तुरंत बाद जीनी तावांग की और आगे बड़े बीच में उन्हें गूमला दर्रा पर एक भारत्य चौकी का सामना करना पड़ा जिस पर एक सिक के नेत्रित्व में 20 लोगों की एक पल्टन थी और यह पोस सिंग के अधीन था जीनियों ने पोस्ट पर तीन लहरों में हमला किया जिसमें से प्रतेक में 200 लोग सामिल थे आला कि सुरवाती दो हमले को सफलता पूर्वक विफल कर दिया था लेकिन उस समय तक पल्टन की मूली संख्या आधी हो चुकी थी सिंग भी गायल हो गए लेक अधी ही गोला बारूत खतम हो गया और जो बचे थे उनके पास केवल संगीन ही बची थी इसके बाद सिख सैनिक वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते का नारा लगाते वे चीनियों की और आगे बढ़े यह देखते ही चीनी रेखाय तितर वितर हो गई और संगीनों से हमला शुरू कर दिया, अपनी भारी संख्या और भैतरीन हतियारों के कारण चीनी सिंग और उनके शेश सैनिकों के अंतिम हमले का सामना करने में सक्सम थे, इससे पहले कि सिंग पर चीनियों काँ कपझा होता, उन्होंने अकेले ही अपने संगीन से 56 चीनी सैनिकों को मार डाला बाद में उन्हें चीनियों ने अपने कबजे में कर लिया और अंततह उनके चोट के कारण वह भीर गती को प्राफ्त हुए इस पूरी कारवाई के दौरान सुवधार जोगेंदर सिंग ने कर्टव विके प्रती समरपन प्रदर्शित किया और सर्वोच क्रम के नित्रित्व और बहदुरी का प्रती किया चीनियों ने 17 मई 1963 को पूरे सैन्य सम्मान के साथ उनकी अस्तियां बैटालियन को भेज दी बाद में खलेश को मिरट के सिख रजिमेंटल सेंटर में लाया गया और अन्ततर उनकी पतनी को सौप दिया गया जोगेंदर सिंग का जन्म 26 सितंबर 1921 को पंचाब प्रदिश भारत के मोगा जिले के महाला कलान में हुआ था उनका बच्पन उसी गाउ में बीता उनके पिता शेर सिंग सहानन एक क्रिशक सैनी सिख परिवार से थे जो वोशियारपूर जिले के मुनक कलान गाउं से मोगा जिले के महला कलान में स्थानांतिर हो गए उनकी जोगंडर सिंग की माता बीवी कृष्ण कौर भेला थी जोगंडर सिंग ने बीवी गुर्दयाल कौर बंगासे शादी की जो कोठक्पुरा के पास कोठाया रारा सिंग गाउं के एक सैनी परिवार से थी वह नाथु आला गाओं के प्राइमरी स्कूल में गए और दरोली गाओं के मिडल स्कूल में गए उन्होंने यह सोचकर सेना में शामिल होने का फैसला किया कि उन्हें पहचान और उद्दीश मिलेगा ब्रडिश भारते सेना में सामिल होने पर सिक को 28 सितंबर 1936 को सिक लाइट इंफंटरी की पहली बटालियन में तैनात किया गया था देना में सामिल होने के बाद उन्होंने शिक्षा में अपनी रूची की पहचान की और जल्दी ही आर्मी एडुकेशन एक्साम पास कर लिया बाद में उन्हें यूनिट एडुकेशन इंस्ट्रक्टर के रूप में निउप्त किया गया उन्होंने दृतिय विश्विद में बर्मा मूर्चे पर और 1947-48 में भारत पाकिस्तान के युद के दौरान स्रीनगर में सेवा की 1980 के दर्शक में Sipping Corporation of India जो की Ministry of Sipping के अंतरकत भारत सरकार का एक उद्धम है Sipping Corporation of India ने PVC प्राप्त करताओं के सम्मान में उनके 15 कच्चे डेल के टैंकरों का नाम रखा टैंकर M.T. शुबदार जोगेंदर सिंग PVC 1984 में Sipping Corporation of India को सौप दिया गया था और जरनबद होने से पहले 25 वर्षों तक सेवा प्रदान की थी सिंग के सम्मान में मौगा के जिला कलेक्टर कार्यालय के पास एक स्मारक प्रतिमा बनाई गई है और भारती सेना द्वारा आईबी रीज पर एक स्मारक बनाया गया है 2018 पायोपिक सुबदार जोगेंदर सिंग भारत चिन यूद के दोरान सिंग के जीवन और उनके कारियों पर आधारित है मुख्य भूमी का पंजाबी अभिनेता और गायक गिपिक घ्रिवान ने निभाया था झालक कि भी मुख्या पर आपक प्राद सिंग मुख्य विक भी मुख्या सिंग। कि अच्प।